वर्ष पुराने सांस्कृतिक और पीपल टू पीपल समन्द हमारी साजह विरासत का जीवन प्रमाण है। अम इस ख्षेत्र को एक्स्टेंडेड नेवर हुडी नहीं, एक्स्टेंडेड फैमिली की तरह देखते हैं। एक्सलेंसीज, S.C.O. के अध्यक्ष के रुप में भारत ने हमारे बहु आयामी सहयोग को नई उचाईयों तक ले जाने के लिए निरंतर प्रयास किये हैं। इन सभी प्रयासों को हमने दो मुल्भुत सिध्धानतों पर आधारित किया है। पहला वशुधेव खुटुम कम यानि पूरा विश्व एक परिवार है। यह सिध्धानत प्राचीन समय से हमारे सामाजिक आचरण का अभिन अंग रहा है। और आधुनिक समय समय में भी हमारे लिए एक नई प्रयर्णा और उर्जा का स्त्रोथ है। और दूसरा, secure यानि security, economic development, connectivity, unity, respect for sovereignty and territorial integrity and environmental protection. यह हमारी अध्यक्ष्टा का theme और हमारे SEO के वीजन का प्रतिवीम है। भारत ने इस द्रश्टिकोण के साथ SEO में सयोग के पाँच नए स्तम बनाए है। Startups and Innovation, Traditional Medicine, Youth Empowerment, Digital Inclusion तथा Shared Buddhist Heritage. Excellencies, भारत ने SEO की अपनी अध्यक्ष्टा के अंतरगत 140 से अधिक कारकमों और सम्मेलनों और बैठकों की मिजवानी की। हमने SEO के सभी observers और dialogue partners को 14 विविन कारकमों में शामिल किया है। SEO की 14 मंत्रिस्तर की बैठकों में हमने मिलकर कई महत्वपुन दस्तवे तयार किये हैं। इनसे हम अपने सहियोग में नए और आधुनिक आयाम जोड रहे हैं। जैसे उर्जा क्षेत्र में emerging fuels पर सहियोग, ट्रांस्पोर्ड के ख्षेत्र में decarbonization और digital transformation में सहियोग, डिजिटल public infrastructure के ख्षेत्र में सहियोग, भारत का प्रयास रहा है कि SEO में सहियोग केवल सरकारों तक सिमित्न रहें। लोगों के बीच संपर्क और गहरा करने के लिए भारत की अधिक्स्ता में नई पहले ली गई हैं। पहली बार, SEO Millet Food Festival, Film Festival, SEO Surajkun Krapmela, Think Tank Conference, International Conference on Sad Buddhist Heritage का आवजन किया गया। SEO की पहली परियाटानेबं सांस्कृतिक राजदानी, इटर्नल सिटी, बारानसी, अलग-अलग कारेकमों के लिए आकरशन का केंद्र बनी। SEO देशों के युवाओं की उर्जा और प्रतिभा को सार्थक करने के लिए हमने यंग साइंटिस्ट कॉंक्लेव, यंग ऑथर्स कॉंक्लेव, यंग रेसिदेंट स्कॉलर्स प्रोग्रेम, स्टार्ट अप फॉरम, यूथ काउंसिल, जैसे नए फॉरम्स का आवजन किया। काईश्विक स्थिती एक महत्वपूर्ण पड़ाव पर है, विवादों, तनावों और महामारी से गिरे विश्वम है, फूड, फ्यूज और फर्टिलाइजर काईशीज सभी देशों के लिए एक बड़ी चुनावती है। हमें मिलकर यह विचार करना चाहिए कि क्या हम एक संगठन के रुप में हमारे लोगों की अपेक्षाओं और आकांग्षाओं को पूरा करने में समर्थ है। क्या हम आधुनिक चुनावतियों का सामना करने में सक्षम हैं, क्या SEO एक ऐसा संगठन बन रहा है जो बविश के लिए पूरी तरह से तयार हो इस विशे में भारत SEO में सुधार और आधुनिक रण के प्रस्ताव का समर्थन करता है। SEO के अंतरगत भाषा समंधी बाधाओं को हटाने के लिए हमें भारत के AI-based language platform भाषिनी के सभी के साथ साजा करने में खुशी होगी। यह Digital Technology for Inclusive Growth का एक उधारन बन सकता है। UN सहीत अन्य वैश्विक समस्तानों में भी सुधार के लिए SEO एक महत्वपून आवाज बन सकता है। मुझे खुशी है कि आज इरान SEO परिवार में एक नए सदस्य के रुप में जुड़ने जा रहा है। इसके लिए मैं राश्पती राइसी और इरान के लोगों को बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ। साथ ही हम बेलारूस की SEO सदस्ता के लिए Memorandum of Obligation पर हस्ताक्षर करने का स्वागत करते हैं। आज SEO से जुड़ने में अन्य देशों की रूची इस Organization के महत्व का प्रमाण है। इस प्रक्रिया में यह आवशक है कि SEO का मूल फोकस मद्द एशियाई देशों के हीतों और आकांग्षाओं पर केंदरित रहे। Excellence, आतंगवाद, छेत्रिय एवं बैश्विक शांति के लिए प्रमुख खत्रा बना हुआ है। हम चुनोती से निपटने के लिए निरिना एक कारवाई आवशक है। आतंगवाद, चाहे कसी भी रूप में हो, किसी भी अभिव्यक्ति में हो, हमें इसकी विरूत मिलकर लड़ाई करनी होगी। कुछ देश, क्रॉस बॉर्डर टर्रिज्म को अपनी नीतियों के इंस्टुमेंट के रुप में इस्तिमाल करते हैं, आतंगवादियों को पना देते हैं, ऐसी ओ को ऐसे देशों की आलोचना में कोई संकोच नहीं करना चाहिए। ऐसे गंभीर विशव पर दोहरे मापदन के लिए कोई स्थान नहीं होना चाहिए। टेरर फाइनांसिंग के निप से निपटने के लिए हमें भी आपसी सहयोग बढ़ाना चाहिए। इसमें S.C.O. के रेट्स मेकनिजम की महत्पपुन भुमिका रही है। हमारे देशों के युवाओं के बीच रेडिकलाइजेशन के फ्यलावे को रोकने के लिए भी हमें और सक्रिय रूप से कदम उठाने चाहिए। रेडिकलाइजेशन के विशे में आज जरूरी आज जारी की जा रही जोइन स्टेटमेंट हमारी साजा प्रतिबद्धता का प्रतीख है। एक्सलेंसीज अफगानिस्तान की स्थिति का हम सभी की सुरुक्षा पर सीधा प्रभाव पड़ा है। अफगानिस्तान के लोगों के कल्यान के लिए मिलकर प्रयास करने होगे। अफगान नागरिकों को मानिविय सहायता, एक समावे सी सरकार का गठन, आतंगवाद और ड्रग तसकरी के विरुद लड़ाई, तता महिलाओं, बच्चों और अल्प सरक्यकों के अधिकारों को सुनिश्चित करना हमारी साजह प्रत्पिक्ता है। भारत और अफगानिस्तान के लोगों के बीच सद्यों पुराने मैत्रिपून सम्मंद रहे हैं। पिछले दो दशकों में हमने अफगानिस्तान के आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए योगदान दिया है। 2021 के घटना करम के बाद भी हम मानविय सहायता भेजते रहे हैं। यह आवशक है कि अफगानिस्तान की भूमी पडोसी देशों में अस्थीरता भेलाने या एक्स्टिमिस्ट विचार धाराओं को पुत्साइद करने के लिए उप्योग न की जाए। एक्सलेंसी किसी भी खेत्र की प्रगति के लिए मजबूत कनेक्टिमिटी का होना बहुत ही आवशक है। बहतर कनेक्टिमिटी आपसी व्यापार ही नहीं आपसी विश्वास भी बढ़ाती हैं। किन्तु इन प्रयासों में S.C.O. चार्टर के मूल सिधानतों विशेश रुप से सदस्य देशों की संप्रभूता और खेत्रिय अखंडता का सम्मान करना बहुती आवशक है। इरान की S.C.O. सदस्यता के बाद हम चाबहार पॉर्ट के बहतर उप्योग के लिए काम कर सकते हैं। मद्दे एशिया के लैंड लॉक देशों के लिए इंटरनेशनल नौर्थ साउट ट्रांसपोर्ट कोरिडोर इन्डियन ओशन तक पहुचने का एक सुरथिक और सुघम रास्ता बन सकता है। हमें इसका पूरा पोटेंशिल रियलाइज करना चाहिए। एक्सलेंसी, S.C.O. विश्व के 40% लोगों और वैश्विक अर्थिववस्ता के लगबग एक तिहाई का प्रतिनिदित्व करता है। और इस कारण यह हमारी साजा जिम्मेदारी है कि हम एक दुसरे की जरुनतों और समवेदन सिल्टाओं को समझे। बहतर सयोग तता समनवाई के मादम से सभी चुनोतियों का समाधान करें और हमारे लोगों के कल्यान के लिए निरंतर प्रयास करें। भारत की अद्रिक्ष्ता को सभल बनाने में आपूर।